तो वेलकम बैक, मैं हूं आपका दोस्त Vipan and today we going to start हमारे ट्वेंटी फोर्थ जनवरी के 2023 के इंपॉर्टेंट Current Affair। कोई भी आपको डाउट लगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। अगर पीडीएफ चाहिए तो SVM tutors telegram पर हमारा चैनल है, उसको फॉलो कर सकते हो। अगर नहीं मिलता देन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पर लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर क्लिक करना, डायरेक्टली चैनल के साथ जुड़ जाओगे। और भाई अगर आप हमारे चैनल के साथ न्यू जुड़े हो देन प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ भी शेयर करना। सो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर जो birth anniversary of Subhash Chandra Bose twenty third January को हमने सेलिब्रेट किया। सो बताओ हम किस रूप में उसको जानते हैं। ओके जी, सो यहाँ पर हम देख लेते हैं पहले सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधक पुरस्कार अभी हाल ही में डिस्ट्रीब्यूट हुए, किनको मिला? Orissa state disaster management authority को, साथ ही में लिंगली फायर स्टेशन को, जो कि कहाँ पर है? इन दी मिजोरम, क्योंकि 2021 में एक इंसिडेंट हुआ था वहाँ पर लिंगली वाले एरिया में। सो वहाँ के लोगों के साथ कोऑर्डिनेशन बनाते हुए इन्होंने अच्छा काम किया था, दैट्स वाई दोनों अथॉरिटीज़ को दिया गया। सो इंपॉर्टेंट है जो सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधक पुरस्कार है, मेनली जो आपको पता ही है इनका जो इनवैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन है लोगों का किसी भी डिजास्टर को मेंटेन करने को लेकर, उससे लोगों को बचाने को लेकर उसकी फील्ड में देते हैं। एवरी ईयर हम ट्वेंटी थर्ड जनवरी को इनको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, इंस्टीट्यूट हो, उनको 51 लाख रुपये मिलते हैं। अगर कोई पर्सन हो देन उसको 5 लाख रुपये मिलते हैं। अब यहाँ पर देखो ट्वेंटी थर्ड जनवरी को हमने कैसे सेलिब्रेट किया भाई, एज आ पराक्रम दिवस के रूप में। सो, सभी ये क्वेश्चन आपके लिए हैं जी। यूनिटी डे कब सेलिब्रेट करते हैं, गुड गवर्नेंस डे कब करते हैं और इंडियन आर्मी डे कब करते हैं। सो प्लीज़ इनको कमेंट बॉक्स में बता दियो। सिंपल क्वेश्चन है, सभी को आते होंगे। सो करते हैं स्टार्ट। नेक्स्ट हमारी जो आज की करंट है, इंडिया का और बांग्लादेश के बीच में फ्रेंडशिप पाइपलाइन अभी हाल ही में बनाई जाएगी भाई। न्यूज़ में थी जो जून से लेकर जो इसका जो पायलट प्रोजेक्ट की तरह यहाँ पर लॉन्च की जाएगी बेसिकली। और ये 131.5 किलोमीटर के अप्रोक्स होगी। यहाँ पर वन मिल जो मिलियन मैट्रिक टन इंडिया यहाँ पर डीजल को सप्लाई करेगा through this pipeline to Bangladesh. Project is being constructed the जो कि फंडिंग प्रोवाइड करेगा इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, वो कौन करेगा भाई? इंडिया। सो अभी हाल ही में हमने बहुत से इवेंट किए जो कि बांग्लादेश के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तो हमने 1971 में जो वॉर हुई थी उसको कमेमोरेट करते हुए दिसंबर में हमारे बहुत से इवेंट हुए, जैसे कि हमने इंडियन नेवी डे बनाया ऑन दी फोर्थ दिसंबर। फाइव दिसंबर को एक चीज़ देख लेना भाई, फाइव दिसंबर को जो राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा जो वहाँ पर पराक्रम दिवस बनाया गया था। क्यों बनाया गया था? क्योंकि उसी दिन एक लोंगोवाला इंसिडेंट हुआ था, लोंगोवाला वॉर हुई थी अगेंस्ट दी पाकिस्तान 1971 में। सो उसको कमेमोरेट करते हुए only by the Rajasthan government five दिसंबर को एज अ पराक्रम दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया गया। लेकिन हमारे जो नेशनल लेवल पर ट्वेंटी थर्ड जनवरी को एज अ हम पराक्रम दिवस के रूप में जानते हैं। ओके, देन सिक्सटीन दिसंबर को हमने विजय दिवस सेलिब्रेट किया, क्योंकि इसी दिन जो पाकिस्तान की आर्मी ने सरेंडर किया था।
और एक बांग्लादेश न्यू कंट्री के रूप में उभरा था। और यहाँ पर जो फर्स्ट यहाँ के कौन थे भाई, प्रेसिडेंट कौन थे? शेख मुजीबुर रहमान, जो भी हाल ही में यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना, जो इनकी ही डॉटर है। तो चलते हैं नेक्स्ट। अब देखो बांग्लादेश के बारे में कुछ फैक्ट। ढाका कैपिटल है, इंडो पाकिस्तान वॉर हुई थी 1971 में, करेंसी सभी को पता है टका, एंड जो प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। 26 मार्च 1971 में इसको ऑफिशियल इंडिपेंडेंस प्रोवाइड हुई, जो 1971 के जुलाई के मंथ में जो हमारी प्राइम मिनिस्टर उस दौरान कौन थे भाई? इंदिरा गांधी। इसका जो 1971 का वॉर का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा था उनके जो करियर पर, उनके जो पॉलिटिक करियर करियर पर, क्योंकि जो नेक्स्ट जो इलेक्शन हुए थे वो बहुमत से आगे निकल आए थे। सो यहाँ पर देखिए गांधी जी ने इन्होंने ऑफिशियली जहाँ पर जो फॉर्मर ईस्ट पाकिस्तान को एज अ बांग्लादेश कहकर प्रेरित किया था, रेफर किया था। देन उसके बाद में सिक्सटीन दिसंबर को इन्होंने सरेंडर किया पाकिस्तान ने और विक्ट्री डे के रूप में हम इसको जानने लगे। देन मैथिली एक्सप्रेस 2022 में यहाँ पर स्टार्ट हुई थी, जो कि इंडिया की जो ट्विन सिटीज़ हैं जलपाईगुड़ी, सिलीगुड़ी विद बांग्लादेश की ढाका कैपिटल के साथ जोड़ने की। अब ये इंपॉर्टेंट क्या है? जलपाईगुड़ी, सिलीगुड़ी, क्योंकि ये क्या है भाई? Twin cities of India. So यहाँ से क्वेश्चन बनता है, पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, जो हमारा ट्वेल्थ, हमने ट्वेल्थ जनवरी को हमारा क्या था, नेशनल यूथ डे, कहाँ पर सेलिब्रेट किया था? कर्नाटका में, हुबली धारवाड़ में। वो भी क्या है हमारी ट्विन सिटीज़। सो भाई इन ऐसी जो कंसेप्ट होते हैं न्यूज़ में रहते हैं, सो प्लीज़ इनको अलग से लिख लेना, क्योंकि जो ट्विन सिटीज़ हैं वहाँ से कई और पेपर में क्वेश्चन बन जाए, क्या पता कोई और क्वेश्चन भी बन सकता है, किसी और प्रकार से बन सकता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन तो आ चुका है भाई, एसएससी में आया हुआ है, कल को मैं हो सका तो मैं आपको दिखा भी दूंगा। देन बंधन एक्सप्रेस, मैत्री एक्सप्रेस है, तीनों क्या है ट्रेन चलती हैं between the India and Bangladesh के बीच में। और अभी हाल ही में एक गंगा विलास नाम का क्रूज़ जो लॉन्च किया गया था by the PM Modi, from the UP से लेकर बांग्लादेश से होता हुआ असम में जाएगा, वो भी कहाँ से, जो भी बांग्लादेश में हिट करेगा, मीन के बांग्लादेश से होता हुआ जाएगा भाई। जो हमारी गंगा रिवर है वो भी कहाँ से होती जाती है, देन वो पहले आएगी उत्तराखंड से होती हुई, देन यूपी से उत्तराखंड, यूपी, बिहार और जो है वेस्ट बंगाल, थोड़ा सा एरिया झारखंड का भी वो वहाँ पर जाती है। देन उसके बाद में कहाँ जाएगी, in the in the Bangladesh as the name of Padma. So कभी फिर देखेंगे वो तो। देन जो मोस्ट पोल्यूटेड अभी रैंकिंग आई थी, जो ढाका रहा, जो मोस्ट पोल्यूटेड कंट्री कौन सी बनी थी, वही बांग्लादेश। जो ढाका रहा था सेकंड मोस्ट पोल्यूटेड सिटी 2018 से लेकर 2021 तक। जो एयर पोल्यूशन इतना ज़्यादा है वहाँ पर, जो सेकंड लार्जेस्ट रिस्क प्रोवाइड किया जाता है, जो कि डेथ होती है वहाँ पर इन दी बांग्लादेश, जो मेनली किसके कारण होती हैं, due to the air pollution के कारण।
देन यहाँ पर बता रहे हैं दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट थी, लेकिन ध्यान में रखिए मोस्ट पोल्यूटेड सिटी की जो सेकंड नंबर पर एंड मोस्ट पोल्यूटेड कंट्री है बांग्लादेश। आने वाले टाइम में न्यू ranking आएगी क्योंकि हमारा जो अब नेक्स्ट ईयर स्टार्ट हो चुका है, अब ranking जहाँ पर आएंगी देन उनको हम रीड करेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज बोंगो सागर जो कि इनके बीच में हुई थी Indian navy and Bangladesh navy के बीच में, जो कि 2022 में पोर्ट मोंगला जो कि बांग्लादेश में है वहाँ पर हुई थी। जो देखो बांग्लादेश में हमारे लिए टू इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं, एक तो मेन तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है चित्तोग्राम, चित्तोग्राम पोर्ट है वहाँ पर, जो हम इंडिया चाहते हैं उसका एक्सेस चाहता है, क्योंकि हमारी जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं उनके साथ कनेक्टिविटी को बढ़ाने को लेकर, क्योंकि जो हमारा जो आपने सुना होगा चिल, जो चिकन नेक, चिकन नेक क्या है, जो बांग्लादेश के ऊपर वाला एरिया है, कुछ एरिया है, अगर कल को पाक जो चाइना है वहाँ पर अटैक कर दे और हमारे जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट को हमसे कट कर सकता है इंडिया से, सो दैट्स वाई जो चित्तोग्राम पोर्ट है हमारे लिए बेनिफिशियरी होगा आने वाले टाइम में, जो हमारी कनेक्टिविटी को बढ़ाने को लेकर with the north east state. So चलते हैं नेक्स्ट, समृद्धि एक्सरसाइज होती है हमारी मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि हमारी इंडियन नेवी और इंडियन मिलिट्री के और साथ ही में बांग्लादेश मिलिट्री के बीच में, जो कि हुई थी 2022 में इन दी जसोर बांग्लादेश में। और भी हाल ही में हमने फर्स्ट सिलहट सिलचर फेस्टिवल सेलिब्रेट किया था विद दी बांग्लादेश, जो कि हमारी जो रिलेशन को कमेमोरेट करने को लेकर। देन चिन कुकी जो एथनिक कम्युनिटी है वो बांग्लादेश से बिलोंग करती है। नेक्स्ट भाई अब देखो जो Bay of Bengal initiative for the multi sectoral technical and economical cooperation BIMSTEC, ये इसका भी मेंबर है। बिम्स्टेक में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं हमारी, यहाँ पर सेवन कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं, Bangladesh, Sri Lanka, India, Nepal, Bhutan, Thailand and Myanmar. अगर आपको ना मैप में देखना कभी, बे ऑफ बंगाल के साथ हमारी फाइव कंट्रीज लगेंगी, कौन कौन सी, इंडिया, म्यांमार, यहाँ पर श्रीलंका, थाईलैंड और यहाँ पर बांग्लादेश। लेकिन जो भूटान एंड नेपाल है ये क्या है, एक बॉर्डर जो हमारी लैंड लॉक्ड कंट्रीज़ हैं इनको भी यहाँ पर ऐड किया हुआ है। फाइव कंट्रीज़ जो कि बे ऑफ बंगाल के साथ लगेंगी एंड जो two countries Bhutan and Nepal जो कि लैंड लॉक्ड है, जो इसका मेंबर है बिम्स्टेक का, जो कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ढाका में, बांग्लादेश में। देन यहाँ पर जो 1.5 बिलियन बिलियन पीपल यहाँ पर रहते हैं, जिसको हम वर्ल्ड का 21% मानते हैं, और जो जीडीपी की कंट्रीब्यूशन है यूएसडी 2.5 ट्रिलियन डॉलर्स की। देन फाउंड कब हुआ था, 6 जून 1997 में, समझे भाई। चलिए आगे। देन सार्क, ये भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, South Asian Association for the Regional Cooperation, यहाँ पर एट कंट्रीज पार्टिसिपेट करेंगी, ये तो होंगी होंगी। जैसे देखो यहाँ पर इंडिया तो है, श्रीलंका भी है, नेपाल भी है, भूटान भी है, बांग्लादेश भी है, लेकिन जहाँ से चला गया कौन भाई? थाईलैंड एंड साथ ही में म्यांमार, ये दोनों चले गए। और यहाँ पर पाकिस्तान, मालदीव्स एंड अफगानिस्तान ने एंट्री कर ली, समझे भाई। सो यहाँ पर तीनों हमारी कंट्रीज, एट कंट्रीज़ हैं, Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Maldives, Nepal, Pakistan and Sri Lanka. लेकिन ये अब न्यूज़ में नहीं रहता क्योंकि जो पाकिस्तान के कारण जो इसकी प्रॉपरली फंक्शनिंग ख़त्म हो चुकी है। और इस जो का फाउंड हुआ था इन दी एट दिसंबर 1985 को, काठमांडू नेपाल में इसके क्या है हेडक्वार्टर्स। सो न्यूज़ में नहीं रहेगा, लेकिन क्या पता कब आ जाए, सो दैट्स वाई रिवाइज करते रहेंगे। देन बीवी इन, ये क्या है, इसको हम नॉर्थ एशियन क्वाड जो ग्रोथ क्वाड्रेटर कहते हैं, क्वाड्रेंगल, क्वाड्रेंगल जो साउथ एशिया का ग्रोथ क्वाड्रेंगल कहते हैं। यहाँ पर बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, जो कि मेनली ना एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी चारों कंट्रीज़ की, भी आने वाले टाइम में जो भी हमारे पैसेंजर्स होंगे अच्छे से मूव कर पाएंगे, कार्गो हम व्हीकल्स को जो भी हम ट्रांसफ़र कर पाएंगे, कोई भी हमें लैंड बैरियर नहीं होगा। एक रोड बनाने को लेकर था, जो प्रॉपरली कनेक्टिविटी को इम्प्रूव करने को लेकर था। लेकिन जो हमारी कुछ कंट्रीज़ यहाँ पर नहीं दिखा रही अपना इंटरेस्ट, सो आने वाले टाइम में ये भी न्यूज़ में आएगा। सो आपके लिए रिवीजन के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। सो चलते हैं नेक्स्ट है यहाँ पर केरला। केरला से हमारे पास तीन चार न्यूज़ आज ध्यान में रखियो। केरला का टूरिज्म है जो, उसको रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड मिला, जो कि कहाँ पर, दी वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट में, जो कि लंदन में हुई। जो कि ना इनका एक सिस्टम प्रोग्राम इनके द्वारा एक स्कीम लॉन्च की गई थी स्ट्रीट, जो कि sustainable, tangible, responsible, experiential, ethnic and tourism. ये क्या है, एक स्कीम है जो कि हमारे टूरिज्म को सस्टेनेबली डेवलप करने को लेकर, साथ ही में हमारे जो वोटर्स हैं उनको प्रोटेक्ट करेंगे, साथ ही में जो हमारी जो डेवलपमेंट भी होगी विद दी प्रॉपर मैनर, जो without impact on our environment. So यहाँ पर ये दिया गया इनको। सो ये स्कीम पहले लॉन्च की गई थी गवर्नमेंट ऑफ केरला के द्वारा स्ट्रीट नाम की, दैट्स वाई ये अवार्ड मिला केरला टूरिज्म को responsible tourism global award in the world travel mart में, कहाँ पर, इन दी लंदन। समझे बात भाई। सो लंदन में ये अवार्ड मिला। सो नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ पर केरला न्यूज़ में एक और कारण के का साथ में था, यहाँ के जो है हायर एजुकेशन है वहाँ पर जो हमारी 18 ईयर से ओल्ड जो बच्चे हैं, गर्ल्स हैं, उनको ना यहाँ पर मैटरनिटी लीव प्रोवाइड करने को लेकर इन्होंने बात की भी, जो लीव ऑफ 60 डे तक की ये लीव प्रोवाइड कर देंगे। और यहाँ पर जो 73% अगर हम उनका मेंस्ट्रुएशन साइकिल हो लीव को काउंट कर लें। देन उनकी अटेंडेंस सेवेंटी थ्री परसेंट होनी चाहिए। और नहीं तो वैसे आपको पता ही है सेवेंटी फाइव परसेंट हमारे ऑल ओवर द इंडिया चलती है। अगर अटेंडेंस है देन आप पेपर में बैठ सकते हो, नहीं तो आप अपने सेमेस्टर के पेपर नहीं दे सकते। सो ये रूल यहाँ पर पास हुआ भाई, समझे बात, इंपॉर्टेंट है। सो ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, केरला से बिलोंग करती है, जो कि मैटरनिटी लीव प्रोवाइड करेगा सिक्सटी डे तक की, जो कि एटीन ईयर से अबव स्टूडेंट है। देन यहाँ पर सेवेंटी थ्री परसेंट गर्ल्स के लिए यहाँ पर अटेंडेंस अलाउ करेंगे, और जो सभी अदर चाइल्ड्स हैं उनके लिए सेवेंटी फाइव परसेंट। ये Cochin university of science and technology के द्वारा बताया गया। सो नेक्स्ट चलते हैं। जो केरला का, केरला का व्यंद एक डिस्ट्रिक्ट है जो कि इंडिया की फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बन चुकी है, जिसके द्वारा डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आधार कार्ड, जब भी जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स है प्रोवाइड किए गए ट्राइबल पीपल को, ration card, birth certificate, election voter card, okay, सभी बैंक अकाउंट्स, ये सभी यहाँ पर प्रोवाइड किए गए ट्राइबल पीपल्स को। सो फर्स्ट स्टेट बन, फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बन चुकी है Wayanad district. Okay, so next यहाँ पर जिनके द्वारा एक स्कीम स्टार्ट की गई थी, Akshay big campaign for the document digitalisation campaign के अंडर। यहाँ पर डिजी लॉकर में जो सभी डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करेंगे, अगर कल को खो जाएं देन ये यहाँ से रिसीव कर पाएंगे। ठीक है जी, ये बातें हैं, लेकिन ध्यान में रखियो व्यंद डिस्ट्रिक्ट है जो कहाँ पर है, केरला में, जो कि फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बन चुकी है जिनके द्वारा बेसिक डॉक्यूमेंट को प्रोवाइड किया गया to the tribal people. Basic document कौन कौन से, Aadhaar card, ration card, election card, then income certificate, सभी ये वहाँ पर दिए जाएंगे। ठीक है जी। सो नेक्स्ट चलते हैं। अब देखो केरला के बारे में कुछ फैक्ट। केरला हमारी साउथ इंडिया की स्टेट है। मिसाल जो हमारे मसाले स्पाइसेस की जो सिटी के हम इसको मानते हैं, क्योंकि इसके कारण ही देखो पहले पुर्तगाली इंडिया में आए, देन उन्होंने अपना पहले तो कारोबार स्टार्ट किया, देन उसके बाद में यहाँ पर अपना आधिपत्य जमा कर बैठ गए। सो वो स्टेप कभी हिस्ट्री में हम रीड करेंगे, कभी टाइम लगा, आज कंटेंट थोड़ा सा ज़्यादा है भाई, दैट्स वाई हम हिस्ट्री नहीं लेकर आए। देन मैं आपको कभी करवाऊंगा पुर्तगी पोर्चुगीज़ इंडिया में आए, देन ब्रिटिशर आए, उनके बारे में कभी देखेंगे। यहाँ पर मालाबार कोस्ट है, मेनली जो कॉन्फ्लुएंस है यहाँ पर किनकी, वेस्टर्न घाट्स की और ईस्टर्न घाट्स की। यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, नीलगिरी हिल्स, जहाँ पर पाए जाते हैं नीलकुरिंजी फ्लावर्स, जिनको अभी हाल ही में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर शेड्यूल थर्ड में रखा गया था, जो कि यहाँ पर कोई भी इनको डिस्ट्रॉय करता दिखाई दिया उन पर पेनल्टी लगेगी, साथ ही में उनको जेल भी हो सकती है। और साथ ही में एक एंडेंजर्ड स्पीसीज है आईयूसीएन की लिस्ट में, international union for the conservation of nature. Next यहाँ पर अब चलते हैं केरला के बारे में। कैपिटल तिरुवनंतपुरम, सीएम कौन है, पिनराई विजयन, जो गवर्नर कौन है, Arif Mohammad Khan. Garden of spices इनको कहते हैं, जो कार्डेमम की जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर पाई जाती है, जो मीन्स के कार्डेमम की प्रोडक्शन को लेकर, साथ ही में जो हमारी रबड़ की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा यहीं पर है in the Kerala. Then state animal कौन सा है, एलिफेंट। मोहिनीअट्टम, कथकली जहाँ के जो क्लासिकल डांस है, कोची जो जिसको हम ग्रीन जो क्वीन ऑफ अरेबियन सी भी कहते हैं। Then Padma Swami temple, Sabarimala temple, Silent Valley national park, back waters यहाँ पर पाए जाते हैं, जो कि मेनली देखो बैक वाटर्स क्या होते हैं, अगर कोई भी हमारी रिवर है जो पानी हमारा ड्रेन आउट करने वाली है इन दी सी और ओशन में, यहाँ पर एशिया हमारा अरेबियन सी है उसमें अगर रिलीज करने जाएगी देन यहाँ पर से क्या होगा, वेव्स उस पानी को दोबारा से बैक कर देंगी, उसको कहेंगे हम बैक वाटर्स, मेनली जो केरला में पाए जाते हैं। देन मुल्ला परियार डैम है यहाँ पर, मुल्ला परियार डैम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में था क्योंकि जो तमिलनाडु एंड केरला की गवर्नमेंट के बीच में ये डिस्प्यूट है। ये डैम तो कहाँ पर है, केरला में, लेकिन इसका जो वाटर है, इसका मीन्स के जो इसको वाटर को यूज़ कौन करता है, तमिलनाडु। सो दैट्स वाई ना इसकी जो कंस्ट्रक्शन को लेकर वर्क चल रहा था, कह रहे थे जो केस चल रहा था भी जो इसको प्रॉपर मेंटेन किया जाए, जो इसके वाटर लेवल को कम किया जाए, अगर कल को यहाँ पर टूट जाएगा जे देन केरला को इसकी डिफिकल्टी सहनी पड़ेगी। सो न्यूज़ में था भाई। देन इडुक्की डैम है यहीं पर, मालाबार कोस्ट है। देन इनके द्वारा सी स्पेस नाम का ओ टी टी प्लेटफॉर्म स्टार्ट हुआ था, लक्की ऐप स्टार्ट हुई थी फॉर दी जी एस टी के लिए। देन मेडिसेप जो कि हमारे एम्प्लॉयर्स हैं उनको मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड करने को। देन के फोन जो कि जहाँ पर इंटरनल जो एक स्टेट का पर्सनल इंडिजीनियसली जो इंटरनेट सर्विस ये प्रोवाइड करते हैं, फर्स्ट एंड ओनली स्टेट बनी है जिनके द्वारा इसका ओन इंटरनेट सर्विस है। देन डेफ क्रिकेट चैंपियनशिप होगी तिरुवनंतपुरम में। देन वर्ल्ड एटलस इनके द्वारा रिलीज़ किया गया था। पाम लीफ मोनोस्क्रिप्ट म्यूजियम यहाँ पर लॉन्च हुआ था तिरुवनंतपुरम में। देन केरला ही ऐसी स्टेट बनी थी जिसका जो हाई कोर्ट है first fully digital high court बना था। नेक्स्ट यहाँ पर प्रोजेक्ट वाणीकरण स्टार्ट हुआ जो कि हमारा द्वारा से पौधों को लगाने को लेकर, जो कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है और साथ ही में नोलपोजा ग्राम पंचायत के द्वारा यहाँ पर किया गया था। मेनली कहाँ पर, Sultan Bathery forest range of Wayanad wildlife sanctuary and साथ ही में जो कि इंटीग्रल पार्ट है किसका, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का, जो कि इंडिया का फर्स्ट टाइगर, जो हमारा नीलगिरी क्या है, फर्स्ट टाइगर जो बायोस्फीयर रिजर्व था इंडिया का। बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है, जहाँ पर बहुत सी बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है हमारी। देन बायोपोर उरू बोट्स न्यूज़ में थे क्योंकि यहाँ पर डिमांड चल रही थी इनकी जीआई टैग को लेकर, जो कि ये हमारी ट्रेडिशनल बोट्स हैं जो कि वहाँ के जो इंडिजीनियस पीपल हैं उनके द्वारा बनाई जाती है, यहाँ पर कोई भी मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं करते वो। देन यहाँ पर एक उन्होंने ओवरऑल हाई स्कोर किया था इन दी ई गवर्नेंस को लेकर इन 2021 की जो रिपोर्ट आई थी। Then classical dancer Mallika Sarabhai जो कि काउंसलर सेलेक्ट हुए थे इन दी केरला कलामंडलम डीम्ड यूनिवर्सिटी के। देन इंडिया का फर्स्ट कार्बन न्यूट्रल फार्म कहाँ पर बना था, उलुबा एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट में, कहाँ पर, in the Kerala. Then Kerala declare the first state to enable the digital banking service. Okay जी। देन जो ये फर्स्ट स्टेट बनी जिनके द्वारा इंप्लीमेंट किया गया था uniform prices of gold across the state. Then कंबलागिनी, कंबालगी, कंबलांगी, देखिए इसको रीड कर लेना भाई, कुमलांगी ये क्या है, केरला की फर्स्ट हमारे यहाँ पर विलेज बना जो कि सैनिटरी नैपकिन फ्री बना था। देन केरला कोलम डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर जो कि फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बनी, मीन्स के यहाँ पर लोगों को संविधान के बारे में प्रॉपर उनके राइट्स के बारे में नॉलेज है। देन अल्पूजा ये एक हमारी fifth fully digital banking district बनी थी। नेक्स्ट धर्मादम जो कि केरला में है, फर्स्ट कंप्लीट लाइब्रेरी कॉन्स्टिट्यूंसी बनी थी केरला की। देन इंडिया की जहाँ पर प्रॉपर लाइब्रेरी सभी विलेजेस में प्रोवाइड की गई। देन यहाँ पर देखिए पिथुबाइल नारायण पेनिचर पेनिकर, जो पिथुबाई पिथुबेल पिथुवाइल जो नारायण पेनिकर हैं, ये फादर ऑफ लाइब्रेरी मूवमेंट माने जाते हैं इंडिया के। 2017 में जो पीएम मोदी के द्वारा जो इनकी डेथ एनिवर्सरी को जून 19 को as a national reading day के रूप में हम जानने लगे यहाँ पर। देन अब देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन भाई, ट्वेंटी जो हमारे ट्वेंटी वन आइलैंड्स हैं अंडमान एंड निकोबार में, उनका नेम चेंज होगा। अब नेम चेंज किया जाएगा after the name of Padma Vir Chakra awardee के, जो भी हमारे अवॉर्डीज हैं उनके नेम पर इसका नेम रखा जाएगा, जो कि पीएम मोदी के द्वारा अनाउंस हुआ। पहले देखो इंपॉर्टेंट है भाई ये रोज आइलैंड का नेम नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नेम पर, नील आइलैंड का नेम शहीद द्वीप के नेम पर, इसका नेम चेंज हुए हैं पहले। जो पहले देखो जो शहीद द्वीप है ना, जो हमारे जब नेताजी जो इंडिया की ओर कूच कर रहे थे with the Indian National Army के साथ, देन उन्होंने अंडमान निकोबार का नाम रखा था शहीद द्वीप आइलैंड, शहीद द्वीप, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हैवलॉक आइलैंड क्या है, स्वराज द्वीप। ये सभी नेम आप ध्यान में रखियो, पेपर में पूछने के चांस है, डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। और इनके जो सीरीज़ के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा आगे, इनकी जो हमें सीरीज़ भी याद रखनी होंगी। देन जो लार्जेस्ट जो अननेम्ड आइलैंड होंगे उनका नेम रखा जाएगा, जो फर्स्ट पद्मवीर चक्र अवॉर्डी थे जो उससे छोटा होगा, देन जो सेकंड थे उससे छोटा होगा थर्ड थे, इस तरह रखा जाएगा। और देखिए जो फर्स्ट पद्मवीर चक्र अवॉर्डी थे इंडिया के, मनो हमारे मेजर सोमनाथ शर्मा ये हमारे थे पहले, ठीक है। सो चलते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर गैलेंट्री अवार्ड्स के बारे में देख लीजिए। जो हमारा पद्मवीर चक्र क्या है, एक गैलेंट्री अवार्ड है जो कि under the war time high gallantry award है। जहाँ पर देखो हमारे जो इंस्टीट्यूट हुए थे कब स्टार्ट हुए थे, ऑन दी 26 जनवरी 1950 में। लेकिन सभी पहले जो कंसिडर किया था फ्रॉम दी 15 अगस्त 1947 से जब से हमें इंडिपेंडेंस मिली, ये तो हमारे gallantry awards for the वो टाइम स्टार्ट हुए। देन उसके बाद में यहाँ पर बता रहे हैं अशोक चक्र क्लास वन, अशोक चक्र क्लास टू, थ्री, ये हमारे 1952 में बनाए गए थे। लेकिन बाद में इनका नेम चेंज हुआ था 1967 में। देन उसका नेम चेंज हुआ अशोक चक्रा, देन कीर्ति चक्रा, शौर्य चक्रा। देखो ये इधर की ओर क्या है सभी वॉर टाइम, देन जहाँ इधर की ओर क्या है पीस टाइम। देखो वॉर का टाइम कौन कौन से है, परमवीर चक्र, महावीर चक्र एंड वीर चक्र। जहाँ पर सबसे हाईएस्ट जो हाईएस्ट मिलिट्री का प्राइस कौन सा है? Paramvir Chakra in the war time. Then उसके नीचे महावीर चक्र, देन फिर वीर चक्र। एंड इधर पीस की ओर से सबसे बड़ा कौन सा है? अशोक चक्र। सो आप ध्यान में रखियो, ठीक है। सो आपसे पूछ सकते हैं सबसे बड़ा गैलेंट्री अवार्ड कौन सा है, डायरेक्ट यहाँ से ऐसे पूछ सकते हैं, देन पद्मवीर चक्र। और अगर पीस टाइम में देखें तो अशोक चक्र, ठीक है। नेक्स्ट, यहाँ पर अभी हाल ही में हमारी गवर्नमेंट के द्वारा बताया गया जो हमारा ग्रेट निकोबार आइलैंड है उसकी डेवलपमेंट के लिए ये काम करेंगे। यहाँ पर मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को अब लॉन्च किया जाएगा। ओके, सो यहाँ पर जो डिफेंस को लेकर, कॉमर्स को लेकर, लॉजिस्टिक को, इंडस्ट्री को हम डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ आइलैंड्स वहाँ पर ऐसे हैं वहाँ पर जो ट्राइबल ग्रुप हैं वो लोगों को नहीं चाहते, सो दैट्स वाई उनको नहीं करेंगे। देन वो उससे हमारे जो हमारी प्रॉपरली यहाँ पर डेवलपमेंट होगी यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये रहा भाई हमारा इंडिया, प्यारा भारत, एंड इसके इधर की ओर जाएंगे हम साउथ, साउथ इधर क्या होता है ईस्ट, साउथ ईस्ट की ओर जाएंगे, देन बन जाएगा हमारा अंडमान एंड निकोबार। यहाँ पर अंडमान एंड निकोबार। और अगर देखें जो इसकी हाई कोर्ट है भाई, किसके अंडर है? कोलकाता हाई कोर्ट। अगर कोई भी यहाँ पर कल को कोई केसेस हो, किसी भी लोगों ने हमारी रिट डालनी हो, देन वो कोलकाता हाई कोर्ट के अंडर डाल सकते हैं, समझे बात। यहाँ पर ये रहा हमारा ऊपर की ओर अंडमान आइलैंड, देन नीचे की ओर निकोबार आइलैंड्स। देन हमारे लिए जो पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट क्या है ये देखो। अब देखो यहाँ पर क्या है, हैवलॉक आइलैंड, ये रहा सेकंड, ये रहा हैवलॉक आइलैंड, ये रहा नील आइलैंड, ये रहा हमारा यहाँ पर रोज आइलैंड, ये रही कैपिटल पोर्ट ब्लेयर। अगर आपसे पूछ लें पोर्ट ब्लेयर कहाँ पर है, on the south Andaman, means के अंडमान आइलैंड पर, साउथ अंडमान में है। और यहाँ पर देखिए नॉर्थ सेंटिनल सेंटिनल आइलैंड, ये भी न्यूज़ में रहता है भाई। क्यों न्यूज़ में पहले रहता था, आया था 2021 में, क्योंकि यहाँ पर ना एक मिशनरी वार से आया था इंडिया में। देन यहाँ पर के लोगों को क्रिश्चियनिटी को पढ़ाने के लिए गया, लेकिन उन्होंने ये लोगों को उसको मार दिया, क्योंकि ये लोग नहीं चाहते भी कोई भी यहाँ पर आए। सो दैट्स वाई न्यूज़ में था भाई। सो अभी तो न्यूज़ में नहीं है। सो नेक्स्ट यहाँ पर बैरन आइलैंड, जो कि इंडिया का ओनली एक्टिव आइलैंड है, मीन्स कि एक्टिव वोल्केनो है यहाँ पर। सो दैट्स वाई ये भी इंपॉर्टेंट है। सबसे ऊपर बैरन आइलैंड, उसके नीचे Havelock island, then Neil island, then उसके नीचे रोज आइलैंड। ये क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है, दैट्स वाई मैं आपको दिखा रहा हूँ। चलिए आगे। सो यहाँ पर अंडमान एंड निकोबार के बारे में कुछ फैक्ट देख लेते हैं। पोर्ट ब्लेयर कैपिटल है। नेक्स्ट यहाँ पर सेवन फाइव जो मीन की सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ को इन्वेस्टमेंट को लेकर हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पहले बताया था इन दी 2022 में। देन साउथ मोस्ट पॉइंट कौन सा है? इंदिरा पॉइंट।
जो हमारा bulwark in the Indian Ocean में हम इसको कहते हैं, क्योंकि ना जो हमारी स्ट्रीट ऑफ मलक्का है नियर है, कल को चाइना के एग्रेशन को रोकने के लिए, चाइना को पूरी तरह ब्लॉक करने के लिए, क्योंकि चाइना को जो ऑयल आता है फ्रॉम दी जो गल्फ कंट्रीज से, उसको हम ब्लॉक कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारी आर्मी है और अगर हम स्टेट जो स्ट्रीट ऑफ मलक्का को ब्लॉक कर दें देन जो चाइना की जो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट ख़त्म हो जाएंगे। नेक्स्ट आई एन एस बाज, जी हमारा इंडियन नेवल एयर स्टेशन है, कहाँ पर है? और in the Andaman and Nicobar Islands. Then I N S Khonsa, ये भाई इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या है ना जी, एक इसका नेम है जो खोंसा, कहाँ से पड़ा ये पूछा गया था वहाँ पर। जो एक वाइट वाइल्ड सी ईगल है, इसके नेम पर इसका नाम रखा गया था, जो कि एंडेमिक है, जो कि mainly in the Andaman and Nicobar Islands में पाई जाती है। सो वहाँ पर वाइट वाइल्ड जो सी ईगल के बारे में पूछा गया था, जो इसका नेम कहाँ से पड़ा, सो इंपॉर्टेंट है भाई। सो जैसे कि हमने अभी देखा था जो हमारे, सो प्लीज़ कल परसों हमने एक देखा था आई एन एस कौन सा था भाई, सो सॉरी मेरे दिमाग से स्किप कर गया, सो प्लीज़ मैं आपको बता दूंगा, कमेंट बॉक्स उसमें दे दूंगा आपको इन दी हमारे वहाँ पर क्वेश्चन में, इन दी telegram पर आपको प्रोवाइड करूंगा वो। देन बेरिन आइलैंड्स सबसे ऊपर, देन नीचे हैवलॉक आइलैंड्स जिसको हम कहते हैं स्वराज द्वीप, देन नील आइलैंड्स उसके नीचे शहीद द्वीप, देन रोज आइलैंड है जिसको हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम से जानते हैं उसके नीचे। सो सीरीज में इनको ध्यान में रखियो, डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट ओपीएस अलर्ट एक हमारी एक्सरसाइज है, न्यूज़ में थी, जो कि बीएसएफ के द्वारा की गई थी, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के द्वारा। एक सेवन डे जो लॉन्ग एक्सरसाइज है, mainly on the Pakistan boundary पर। क्यों? क्योंकि आपको पता है 26 जनवरी को हम सेलिब्रेट करेंगे हमारी Republic Day, so that's why जो कुछ एंटी नेशनल लोग हैं जहाँ पर हमारे अशांति फैलाना चाहेंगे, सो दैट्स वाई उनको ख़त्म करने के लिए, पहले रोकने के लिए ये सभी हमारी एक्सरसाइज चल रही हैं। नेक्स्ट भी यहाँ पर बीएसएफ के बारे में कुछ देख लीजिए। 1965 में बनाई गई थी after the Indo Pakistan war, Pakistan की वॉर हुई थी इंडो पाकिस्तान। देन आपको पता होगा 1966 में क्या हुआ था, जो ताशकंद एग्रीमेंट हुआ था, जहाँ पर हमारे जो लाल बहादुर शास्त्री जी गए थे। देन उसके बाद में वहीं पर उनकी डेथ हुई थी। देन उसके बाद में ये हमारी one of the seven central armed police forces, ये हमारी सेवन है जो कि अलग अलग बाउंड्रीज पर, जैसे कि चाइना की बाउंड्री पर, नेपाल एंड भूटान की बाउंड्री पर, देन उसके बाद में म्यांमार की बाउंड्री पर, सभी जगह पर तैनात है, जो कि हमारे इंडिया के इंटरनल एग्रेशन को लेकर है। और आपको बता दूं इंडियन आर्मी और जो हमारी सीएपीएफ के बीच में फ़र्क क्या है। जो C A P F, C A P F होगी वो तो होगी in the home affair ministry के अंडर, जो हमारी आर्मी होगी in the under the defence ministry.
और कमांडर इन चीफ कौन होते हैं हमारी आर्मी के? वो होते हैं हमारे president of India, commander in chief. So next चलते हैं भाई। सो अभी हाल ही में ना ये न्यूज़ में था, बीएसएफ क्यों न्यूज़ में था, जो first female camel riding squad यहाँ पर इंस्टॉल हुआ था, इन जो डिप्लॉय किया गया था जो along the Indian Pakistan boundary के बीच में, इन दी राजस्थान, जो राजस्थान है ना गुजरात वाले एरिया में। समझे बात भाई। चलते हैं नेक्स्ट। अब देखो असम, असम राइफल्स जो कि हमारी ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है, जो कि under the ministry of home affair है, लेकिन जो उसके ऑपरेशन कंट्रोल किया जाता है बाय दी इंडियन आर्मी के द्वारा, जो कि सभी उनकी जो रिक्रूटमेंट है, रिटायरमेंट है, जो सभी किए जाएंगे according to C P F, C A P F rules के अकॉर्डिंग, जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स जो रूल्स हैं उनके अकॉर्डिंग, जो मेनली तैनात होते हैं दी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, वहाँ पर जो भी इंसर्जेंसी है, बॉर्डर सिक्योरिटी के जो इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए काम करेंगे। एंड साथ ही में इंडो जो म्यांमार बॉर्डर है वहाँ पर ये हमारी पेट्रोलिंग करने के लिए काम करते हैं भाई, उसको गार्ड करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर इंडो तिब्बतियन जो बॉर्डर पुलिस है ये क्या काम करेगी, 1962 में ये बनाई गई थी। ये मेनली ना जो हमारी तिब्बत का ऑटोनोमस रीजन है, मीन कि चाइना की बाउंड्री के साथ ये काम करती है भाई। 1962 में जब अगर हमारी वॉर हुई थी बाकी जो चाइना के साथ, देन उसके बाद में इसको बनाया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में। देन जो इसके एजेंसी एग्जीक्यूटिव कौन है, अनीश दयाल सिंह। देन सिस्प, सिस्प क्या है, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेज, जो कि यहाँ पर देखिए Z security, X security, Y security provide करने वाली चाहिए, जो इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने को लेकर हमारे देश में। सो ठीक है जी, सो ये हमारे इंटरनल इश्यूज हैं, उनके लिए काम करते हैं भाई। जहाँ पर कोई बाउंड्री पर नहीं जाएंगे जी, ओनली जो प्राइवेट सेक्टर में जो सिक्योरिटी चाहिए, किसी को जेड सिक्योरिटी चाहिए, एक्स सिक्योरिटी चाहिए, उनको ये प्रोवाइड करते हैं। जो कौन है भाई, central industrial security forces. Next यहाँ पर सीआरपीएफ जो कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है, इनके बहुत से काम है, जो 27 जुलाई 1939 को बनाई गई थी। ओके, सो यहाँ पर ना ये गलत है यार, इसको छोड़ दो, ये कुछ गलती होगी मुझसे, ये ना इसको छोड़ दो, हम फिर से देखेंगे कल को, मैं आपको बता दूंगा जी हमारा C A P, C R P F के बारे में। देन ये मेनली क्राउड कंट्रोल को लेकर जो United Nation peace keeping mission है वहाँ पर भी हम यहाँ से रिक्रूट करते हैं। एंड आपको पता होना चाहिए जो फर्स्टली अभी हाल ही में हमने एक वुमेन्स स्क्वाड को भेजा था कहाँ पर, सूडान में, जो कि under the UN peace keeping mission के अंडर। देन राइट कंट्रोल करेगा, कोई भी लेफ्ट विंग जो एक्सट्रीमिज्म है उसको कंट्रोल करने के लिए काम करते हैं। ये क्या है हमारी central reserve police forces. Next यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स, जिनको हम ब्लैक कैट्स भी कहते हैं, जो कि अंडर दी होम मिनिस्ट्री काम करते हैं। और जो हमारा ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था इन दी 1984 में, सो उसके बाद इनको बनाया गया था भाई। सो हमारी टेररिज्म एक्टिविटीज़ को कम्बैट करने के लिए इंडिया में, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और जो हमारे डायरेक्टर जनरल कौन है, एम ए गणपति, जो कि एक आई पी एस है। Then S S B सशस्त्र सीमा बल, जो कि बाउंड्री है जो हमारी नेपाल के साथ, भूटान के साथ, वहाँ पर जो सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, गार्ड करते हैं उसको अंडर दी होम मिनिस्ट्री काम करेंगे। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में 1963 में बनाए गए थे। मोटो क्या है? Service, security and brotherhood. Next भाई, एक्स जो हमारे सुप्रीम कोर्ट जज हैं ए के शिखरी, अभी हाल ही में एडमिनिस्ट्रेटर बन चुके हैं किसके? शूटिंग वर्ल्ड कप 2023 के, जो कि दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा बताया गया। और यहाँ पर आपको पता होगा जो हमारा I C S I S S F Indian जो इंटरनेशनल शूटिंग जो अभी चलेगी, जो टूर्नामेंट होगा, वर्ल्ड कप होगा, जो कहाँ पर होगा? इन दी मध्य प्रदेश भोपाल में। सो इसके जो कारोबार प्रॉपरली संभाल लेंगे, उसको कंट्रोल करेंगे, देखेंगे कि यहाँ पर खर्चा हो रहा है, उसके जो डिसिप्लिन को मेंटेन करने को लेकर। देन क्रिस हिपकिन, जो कि न्यू प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं न्यूजीलैंड के, जो कि लेबर पार्टी से बिलोंग करते हैं। अभी हाल ही में जो जसिंडा आर्डन है, उन्होंने यहाँ पर रिटायरमेंट अनाउंस की थी। जी कैपिटल क्या है इसकी? ब्लिंगटन। अभी हाल ही में जो पहला राज्य बना था जिनके द्वारा कंप्लीटली सिगरेट को बैन कर दिया गया आफ्टर दी जो भी बच्चे बर्थ लेंगे 2018 के बाद में। और साथ ही में जो आने वाले टाइम में 2025 तक ये कह रहे हैं जो काउ बफिंग को लेकर जो भी लोग अपने लाइफ स्टॉक को पालते हैं उनको भी टैक्स लगाएंगे। देन इंडियन ओपन हुआ था जोनेक्स, जिसको हम सनराइज इंडिया ओपन कहते हैं, जो कि न्यू दिल्ली में कंडक्ट हुआ। वहाँ पर जो एनसी जंग, जो देखिए एनसी जंग, जो कि वुमेन की कैटेगरी में जीत गए भाई इस टूर्नामेंट को। देन यहाँ पर कुनला, देखिए एक सेकंड, इसको हम चेंज कर लेते हैं, दिखाई नहीं दे रहा होगा आपको। ये रहा, ये रहा कुनलाबत, कुनलाबत बीटिसन, जो कि मेंस की कैटेगरी में इसको जीत चुके हैं भाई। ठीक है जी। सो मेनली नेम ही इनके। तो नेक्स्ट चलते हैं। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नॉमिनेट किया गया कुछ यूनेस्को साइट्स के लिए। आने वाले टाइम में यहाँ से हमारी कोई यूनेस्को साइट बनेगी। ये चार हमारी सीट जो है, जैसे कि बादनगर जो टाउन है गुजरात में, उसको असम के जो कैरादुआई मीदाम्स हैं ये रहे, जिनको हम एज आ जैसे कि पैरामिड्स हैं वहाँ पर ग्रेव्स होती थी, उसी तरह यहाँ पर ग्रेव्स थी जो अहोम डायनेस्टी की। सो देन सन टेम्पल है जो मदीरा गुजरात में, उसको नॉमिनेट किया गया। देन रॉक कट जो रिलीफ स्कल्पचर है उनाकोटी त्रिपुरा में, उसको नॉमिनेट किया गया। आने वाले टाइम में यहाँ से हमारी जो यूनेस्को साइट्स बनेगी सो देन हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगी। नेक्स्ट भाई, तो देखिए यहाँ पर गुजरात में ना फोर हमारी साइट्स हैं इंपॉर्टेंट है। देखो रानी की बाव जो अहमदाबाद सिटी है प्रॉपरली इसके अंडर है, जो कि इंडिया में फर्स्ट सिटी बनी थी, जो कि under the UNESCO world heritage site city जो यहाँ पर की गई थी। इंडिया में जयपुर एंड अहमदाबाद दोनों क्या है प्रॉपर सिटीज़ है जो कि यूनेस्को की साइट के अंडर है। देन धोलावीरा जो 2021 में बनाया गया था, साथ ही में इसके रामप्पा टेम्पल जो कि तेलंगाना से बिलोंग करता है भाई, वो भी यहाँ पर इसके अंडर आया था। देन चंपानेर पावागढ़ जो आर्कोलॉजिकल पार्क है उसको भी इसके अंडर लिया हुआ है यूनेस्को की साइट्स के अंडर। सो फोर सिटीज़, फोर हमारी साइट्स हैं जो कि गुजरात से बिलोंग करती हैं, यूनेस्को साइट्स के अंडर हैं। नेक्स्ट आपको पता होना चाहिए यूनेस्को साइट्स इंडिया में कितनी है भाई, फोर्टी, जो हाल ही में बनी थी दो, दो हज़ार इक्कीस में। कौन कौन सी, धोलावीरा एंड रामप्पा टेम्पल। धोलावीरा कहाँ पर है, गुजरात में, एंड रामप्पा टेम्पल कहाँ पर है, तेलंगाना में। और जहाँ पर देखो एक तो क्या है वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट होती है, एक वर्ल्ड हेरिटेज इंटेंजिबल साइट्स होती है, इंटेंजिबल होती है, इंटेंजिबल हेरिटेज की लिस्ट होती है। उसमें कौन कौन सी है हमारे इंडिया में, फोर्टीन है। फोर्टीन में से जो लास्ट वाली कौन बनी थी भाई, Durga Puja. Okay, so next चलते हैं। वैज्ञानिका साइंस लिटरेचर फेस्टिवल कहाँ पर किया गया, जब हमारी एट्थ नंबर की इंडियन इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल चल रहा था भोपाल में, उसके अंडर वैज्ञानिका साइंस लिटरेचर फेस्टिवल को किया गया फ्रॉम दी ट्वेंटी सेकेंड टू लेकर ट्वेंटी थर्ड जनवरी तक, जिसकी थीम क्या थी, moving toward the Amrit Kaal with the science technology and innovation, जो कि हमारे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी है, कौन है, जितेंद्र सिंह, उनके द्वारा इसको किया गया, इसको करवाया गया, उसको होस्ट किया गया। मेनली इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, जो हमारी साइंस को प्रमोट करने को लेकर, साइंस पोट्री, साथ ही में हमारी मल्टी लैंग्वेज साइंस लिटरेचर है, इसको प्रमोट करने को लेकर जहाँ पर इवेंट होंगे। मेनली ध्यान में रखियो वैज्ञानिका साइंस लिटरेचर फेस्टिवल कहाँ पर हुआ, भोपाल में, मध्य प्रदेश में। और एक भी जन्म ये इंपॉर्टेंट है, जो इंडिया की फर्स्ट साइंटिफिक हमारी संस्कृत, संस्कृत डॉक्यूमेंट्री बनाई गई थी, जो कि आईफा अवार्ड्स में इसको दिखाया गया था, जो कि रिलेट करती है विद दी मंगलयान। सो ध्यान में रखियो जन्म, ठीक है। नेक्स्ट चलें आगे। सो आज की वीडियो यहीं तक कंप्लीट है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। मिलेंगे ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। Don't forget to subscribe our YouTube channel. Bye bye.